रेडमी के मोबाइल में wifi का पासवर्ड कैसे चेंज कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आज के इसी वीडियो में जानेंगे कि क्या दोस्तों आपके पास में भी रेडमी का या एमआई का मोबाइल है, उसमें वाईफाई यानी हॉटस्पॉट का पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो किस प्रकार कर सकते हैं। दोस्तों कई बार तो अपने मोबाइल में किसी को पासवर्ड पता चल जाता है तो अपने मोबाइल में हॉटस्पॉट ऑन करके वो डेटा ट्रांसफ़र कर लेता है। तो अपने मोबाइल में रेडमी के मोबाइल में हॉटस्पॉट या वाईफाई का पासवर्ड को कैसे बदल सकते हैं। क्या दोस्तों आपके पास में भी रेडमी का मोबाइल है, उसमें वाईफाई या पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो किस प्रकार कर सकते हैं। तो दोस्तों आप अपने मोबाइल में पासवर्ड को चेंज करना चाहते हो तो दोस्तों आप इसी वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देख लेना, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा तो दोस्तों आपको भी समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर देना और आपको पास बेल घंटी दिखाई दे रही उस घंटी को भी ऑल पर प्रेस कर देना। उसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना। जैसे अपने मोबाइल में सेटिंग को ओपन करके आपको यहाँ पर ढूंढ लेना हॉटस्पॉट। जैसे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा मैं हॉटस्पॉट को ओपन कर ले। जैसे दोस्तों आप अपने मोबाइल में हॉटस्पॉट को ओपन करके आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा सेटअप हॉटस्पॉट, उस पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो गाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा यहाँ से अपने मोबाइल में पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। जैसे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा मैं अपने नाम को टाइप करके आपको यहाँ पर पासवर्ड को चेंज कर लेता हूँ। जैसे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा मैंने पासवर्ड को चेंज कर लिया। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर राइट का बटन दिखाई दे रहा उस पर क्लिक करके अपने मोबाइल में वाईफाई या हॉटस्पॉट के पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। क्या दोस्तों आप भी अपने मोबाइल में hotspot का पासवर्ड चेंज नहीं हो पा रहा तो इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके बताना। और दोस्तों आपके मोबाइल में क्या प्रॉब्लम आ रही वो भी आपको कमेंट करके बताना, मैं नेक्स्ट वीडियो बना के लाऊंगा और आपको डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और फ्रेंड्स ये वीडियो कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइबर ज़रूर कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।